दोस्तों, अगर आपको भी घर बैठे loan चाहिए, वो भी सही से loan चाहिए, बड़ा loan चाहिए, पचास हज़ार से लेके पंद्रह लाख तक का, वो भी बिना किसी पेपर वर्क के, मिनिमम डॉक्यूमेंट्स के साथ में, तो इस video को मिस मत करना। इस video को बिल्कुल सही से देखो, समझो। आज आपके लिए दो सबसे बेस्ट बैंक और दो सबसे जबरदस्त एप्लीकेशन, जो कि बैंक भी है और ऑनलाइन एप्लीकेशन भी है, इन दोनों बैंक से आप ऑनलाइन घर बैठे कुछ मिनटों में loan apply कर सकते हो। अप्रूवल हो गया तो एक से चौबीस घंटे के अंदर पैसा आपके बैंक में आ जाएगा। लेकिन पहले आपको सही से समझना पड़ेगा कि दोस्तों इन दोनों में loan कैसे मिलता है, इसके लिए दोस्तों डॉक्यूमेंट्स क्या क्या देना है। मिनिमम डॉक्यूमेंट्स आपको सही से information देने वाला हूं, वो भी दोस्तों पचास हजार से लेके पंद्रह लाख तक का बड़ा loan घर बैठे ले सकते हो, बहुत जल्दी ले सकते हो। चौबीस घंटे के अंदर पैसा सीधा आपके बैंक में अप्रूवल हो जाता है तो मिल जाता है हैंड टू हैंड। लेकिन पहले समझो कि loan कैसे अप्रूवल होगा, इसके लिए डॉक्यूमेंट्स हमारे पास क्या क्या होना चाहिए और ये कौन सा बैंक है, कौन सा एप्लीकेशन है, पहले सही से देखो, समझो। समझने के बाद जाके आप इसे अप्लाई करोगे तो अच्छे से अप्लाई कर सकते हो। क्योंकि दोस्तों पहले आपको सही से information लेना है, कोई यहाँ पे मजाक नहीं कर रहे हो, loan apply करने जा रहे हो तो loan लेने से पहले हर चीज देखना पड़ता है कि मान लीजिए इस पे ब्याज कितना लग रहा है, प्रोसेसिंग इस पे कितना लगेगा, इस पे डॉक्यूमेंट्स क्या क्या देना पड़ेगा, अप्लाई कैसे करना है, ये सब पहले जानना होता है। तो पहले इस video को देखो, समझो। चलिए इस video में आगे बढ़ते हैं। आगे छोटी सी रिक्वेस्ट है, video को लाइक कीजिएगा, लाइक करते हैं सपोर्ट मिलता है कि हम आपके इस video लेकर आते हैं। चलिए शुरू। जी हाँ दोस्तों, पहले इस video को आप सही से देखो, समझो कि कौन सा एप्लीकेशन है, कैसे इस पर अप्लाई करना है, क्या क्या डॉक्यूमेंट्स लगेगा, कैसे आपको मिल सकता है पचास हज़ार से लेके पंद्रह लाख तक का बड़ा loan ले सकते हो, वो भी पाँच से दस मिनट में आप इसे अप्लाई कर लोगे, अप्रूवल हो गया तो एक से चौबीस घंटे के अंदर पैसा हैंड टू हैंड पैसा बैंक में आता है, डायरेक्ट आपके बैंक में। कहीं जाने की जरूरत नहीं है, कहीं भी नहीं जाना, बस आपके पास एंड्रॉयड फ़ोन है, फ़ोन है आपके पास, कोई सा भी फ़ोन है तो आप इंटरनेट चलाते हो तो यहाँ पर देखते हैं, मैं दो एप्लीकेशन यहाँ पे लाया हूँ। तो यहाँ पे दोस्तों सबसे पहले देखते हैं डीजी बैंक का, ठीक है। तो यहाँ पे दोस्तों देखते हैं, सबसे पहले देखते हैं, यहाँ पे हम आ चुके हैं डीजी बैंक पे। तो यहाँ पे हम सर्च करते हैं, क्रोम पे हम यहाँ पे सर्च करते हैं। पहला जो एप्लीकेशन है, पहला जो बैंक है, दो सबसे बैंक के बारे में बताने वाला हूँ, वो की एप्लीकेशन भी है और बैंक भी है। तो आप ये मत देखो कि भैया वो बैंक है तो बैंक कैसे मिलेगा। आपको दोस्तों किसी भी बैंक में खाता हो, किसी भी बैंक में, तो आपको कोई दिक्कत नहीं है, आप इसे डायरेक्ट अप्लाई कर सकते हो। उधर किसी बैंक में खाता हो कोई दिक्कत नहीं, आप इस पर अप्लाई कर सकते हो। पहले समझो ये हम क्या बता रहे हैं, कैसे आपको अप्लाई करना है, ले सकते हो loan, लेकिन पहले आपको सही से देखना है, समझना है इस पर डॉक्यूमेंट्स क्या क्या लगेगा, ये सब चीज़ है तो जाके अप्लाई करो, आपको हैंड टू हैंड loan आपको मिल जाता है। घर बैठे भी आप बहुत कुछ कर सकते हो, लेकिन पहले सही चीज़ आपको ढूंढना पड़ता है, तब जाके अप्लाई करो आप, वरना नहीं। क्योंकि दोस्तों आजकल बहुत जगह फ्रॉड भी हो रहा है, फ्रॉड एप्लीकेशन भी हुए हैं। तो दोस्तों ये दोनों एप्लीकेशन जो है, दोनों बैंक है, आरबीआई से एनबीएफसी रजिस्टर्ड है, तब जाके ये loan दे रहे हैं। देखिए सबसे पहले दोस्तों आरबीआई से इनको लाइसेंस है, बैंक है तो लाइसेंस मिला हुआ है। तो यहाँ पर दोस्तों सबसे पहले सर्च करना है डीजी बैंक। अपने क्रोम में देखते हैं आ चुके हैं डीजी बैंक।
ये मैंने सर्च किया तो डीजी बैंक का दोस्तों ये एप्लीकेशन भी आ चुका है जो कि प्ले स्टोर पर भी मिल जाएगा। तो यहाँ पर दोस्तों नीचे आएंगे तो डीजी बैंक का दोस्तों देखते हैं Personal Loan दिया हुआ है, इसका डायरेक्ट मैं दे दूंगा आपको डीजी बैंक का Personal Loan. इस पर आप इस पर क्लिक करना है। ये तो होम loan आ चुका है, माफी चाहता हूँ, ये रहा Personal Loan. तो हम आ चुके हैं डीजी बैंक के ऑफिशियल साइट पे, देखते हैं डीजी बैंक का ये ऑफिशियल ये साइट है, ठीक है, ऑफिशियल, ठीक है, डीजी बैंक का वेबसाइट है। और डीजी बैंक से दोस्तों आप loan कैसे कैसे ले सकते हो, तो पहले जान लो कि डीजी बैंक दोस्तों loan कितना दे रहा है, उसके बाद आपको बताऊंगा कि, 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 किसके लिए loan ले सकते हो। अब दोस्तों देखते हो डीजी बैंक के लिए loan के लिए क्या क्या देना पड़ेगा, ये सब Information आपको अच्छे से बताऊंगा। अब दोस्तों देखो कि यहाँ पे डीजी बैंक में loan कितना मिल रहा है, देखते हैं डीजी बैंक में आपको loan मिल रहा है, ये है डीबीएस बैंक, डीजी बैंक, वो डीजी बैंक का हो चाहे डीबीएस बैंक का हो, ठीक है। तो ये दोस्तों ये पच्चीस हज़ार से लेके पंद्रह लाख तक का Personal Loan, अगर आप Personal Loan apply करने जा रहे हो, आपको बताऊंगा किस किस रीजन के लिए Personal Loan ले सकते हो आप। पच्चीस हज़ार से लेके पंद्रह लाख तक का loan आपको इंस्टेंट आपको मिल जाता है घर बैठे इस बैंक की मदद से। इसके लिए आपको मान लीजिए आप कहोगे यार इस बैंक में हमारा खाता होना चाहिए, दोस्तों बता दूं कि ये बैंक अगर मान लीजिए डायरेक्ट इस पर अप्लाई करते हो तो ऑटोमेटिक इस पर आपका खाता खुल जाएगा। इससे पैसा कहीं भी ट्रांसफर कर सकते हो, चाहे किसी भी बैंक में आपका खाता हो उसका बैंक स्टेटमेंट देके आप इसे अप्लाई कर सकते हो। इस पर इसके लिए कहीं जाने की जरूरत नहीं है, बस समझो, आपको बताऊंगा पूरा पर अच्छे से बताऊंगा अच्छे से। तो दोस्तों मान लीजिए कि आप loan लेने जा रहे हो तो loan किस किस रीजन के लिए ले सकते हो। यहाँ पे loan आप मान लीजिए कि आपकी शादी है, ठीक है, घर में शादी है, चाहे दोस्तों आप ट्रेवल करना चाह रहे हो उसके लिए loan ले रहे हो तो ट्रेवल के लिए ले सकते हो। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे बहुत सारी चीज गैजेट, आप गैजेट है देखते हैं ये है, उसके उसके लिए ले सकते हो। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे बहुत सारी चीज़ें हैं, मान लीजिए कि अपने घर में कुछ मतलब कराना चाहते हो पर्सनल यूज के लिए, जैसे घर में कुछ करा रहे हो, मतलब कुछ भी आप पर्सनल यूज के लिए कुछ भी हो उसका रीजन के लिए आप loan ले सकते हो। तो यहाँ से दोस्तों आपको आके यहाँ पे अप्लाई पे क्लिक करना है, लेकिन पहले अप्लाई करने से पहले ये सब चीज़ आपको देखना पड़ेगा, ठीक है। तो दोस्तों देखते हैं, सबसे पहले दोस्तों ध्यान रखिए उसी को अप्लाई करना है Personal Loan. ध्यान रखिए कोई भी अप्लाई कर सकता है, कोई भी अप्लाई कर सकता है Personal Loan को, ठीक है। लेकिन पहले ध्यान रखो कि पहले अप्लाई करने से पहले, ठीक है, देखते हैं कि ये है इंडियन के लिए, नॉन इंडियन के लिए, इंडियन के लिए, हम इंडियन के लिए loan है ये, तो ये इंडियन होने चाहिए, आप इंडियन हो। उसके बाद दोस्तों आपका एज होना चाहिए इक्कीस साल से लेकर साठ साल तक। इक्कीस साल से लेकर साठ साल तक एज क्यों कहते हैं ये, क्योंकि दोस्तों जब आपका PAN card बन जाता है, बिना PAN card बने आपको loan कहीं से नहीं मिलेगा, ठीक है, कहीं से नहीं मिलता। कई जगह बहुत सारे एप्लीकेशन कहते हैं, लेकिन दोस्तों कहीं से नहीं मिलता। दूसरी बात दोस्तों, कहीं से आप इनकम करोगे फिर जाके loan मिल पाता है, वरना आपको loan नहीं मिल पाता है। इनकम में आपको आजकल दोस्तों आपको सैलरी स्लिप जरूरत नहीं है, आपका बैंक स्टेटमेंट काफ़ी है, पैसा सीधा आपका बैंक में आ रहा है, जो भी इनकम करो तो आप इसे ले सकते हो। तो यहाँ पर दोस्तों इक्कीस साल से लेकर साठ साल तक आपका एज होना चाहिए और मिनिमम आपका सैलरी होना चाहिए पच्चीस हज़ार, तब जाके दोस्तों पचास हज़ार से लेके पाँच लाख तक का loan ले सकते हो। मान लीजिए कि पच्चीस हज़ार से कम आपकी इनकम है, उनको दोस्तों मान लीजिए कि इस पर जाके खाता खोलना पड़ेगा, उसके लिए स्पेशल वीडियो बनाऊंगा कैसे आप, अगर आपकी इनकम पच्चीस हज़ार से कम है तो मुझे कमेंट कर सकते हैं। कमेंट करोगे तो स्पेशल बताऊंगा कि डीजी बैंक से कैसे इनकम कम वाले को loan मिल सकता है, वो भी दो लाख तक का loan बहुत जल्दी ले सकते हो आप। लेकिन दोस्तों कमेंट करोगे स्पेशल, फिर जाके आपके लिए वीडियो बनाऊंगा जिनकी इनकम कम है, इनकम कम है जिनका, मुझे कमेंट करो। और दोस्तों वीडियो जरूर देखा करो रेगुलर, तब जाके मजा आता है काम करने में, तब जाके वीडियो बनाने में मजा आता है आप सबको। आप लोग कहते हो बनाओ, लेकिन दोस्तों आप लोग देखते भी नहीं हो, देखा करो दोस्तों, ध्यान रखिए। तो आप लोग कहते हो भैया पच्चीस हज़ार से कम वाले को बताओ कि डीजी बैंक से कैसे लें, तो वो आपको बताऊंगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर फर्स्ट स्टेप कैसे करना है, फर्स्ट स्टेप में कैसे अप्लाई पे क्लिक करना है आपको। अप्लाई पे क्लिक करने के लिए सबसे पहले दोस्तों ध्यान रखिए कि यहाँ पे देखते हैं कि अपना PAN card नंबर डालते ही आपको कंफर्म हो जाएगा भैया आपको loan कितना मिलेगा आपके सिविल पे। जो भी जैसे कि फर्स्ट अप्लाई करोगे तो अपने मोबाइल नंबर से साइन अप कर लोगे। साइन अप करने के बाद दोस्तों आगे बढ़ोगे, फॉर्म पे साइन अप हो जाओगे। उसके बाद दोस्तों अपना नाम, मोबाइल नंबर, मेल आईडी और PAN card नंबर डालते ही आपको चेक हो जाएगा भैया आपका कितना आपको यहाँ पे loan मिलेगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे इंस्टेंट अप्रूवल हो जाता है, इंस्टेंट आपको मालूम चल जाता है कि भैया कितना मिलेगा loan आपका सिविल के हिसाब से। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे sign up online account automatic, जैसे बताया था कि इस पे आपको ऑटोमेटिक आपका अकाउंट खुल जाएगा, कहीं जाने तो ऑटोमेटिक आपका इस पे इस पे डीजी बैंक में अकाउंट खुल जाएगा आपका, और इससे हैंड टू आपको पासबुक वगैरह सब आपको मिल जाता है, ऑनलाइन ही आपको डिजिटल हर चीज़ मिल जाता है आपका बैंक अकाउंट। दूसरी बात यहाँ पे साइन अप हो जाएगा। तीसरा स्टेप में आपको केवाईसी करना पड़ेगा। केवाईसी के लिए कहीं जाना नहीं है, ऑनलाइन वीडियो केवाईसी सब हो जाता है इस पर, ऑनलाइन आपका हर चीज़ आपका इस पर हो जाता है। उसके बाद तो चौथा स्टेप में मान इस पर पैसा जैसे ही सेविंग अकाउंट खुल जाएगा, पैसा अप्रूवल हो गया तो पैसा इंस्टेंट आपका बैंक में आ जाता है। इसी बैंक में, इस बैंक से किसी भी बैंक में ट्रांसफर कर सकते हो पैसे को, इसमें आपका खुल जाएगा ऑटोमेटिक बैंक खाता। तो यहाँ से अप्लाई now पे क्लिक करोगे तो सबसे पहले दोस्तों उसके लिए डॉक्यूमेंट्स हमारे पास क्या इसके लिए डॉक्यूमेंट्स क्या चाहिए, डॉक्यूमेंट्स ध्यान रखो, इसके लिए आपके पास डॉक्यूमेंट्स होना चाहिए आपका aadhar card और PAN card, ये सबसे बड़ा डॉक्यूमेंट्स है। और ध्यान रखिए aadhar card पर जो मोबाइल में अटैच है वो आपके साथ में होना चाहिए, क्योंकि उस पर डिजिटल केवाईसी होता है, वीडियो केवाईसी होता है, आपका बैंक अकाउंट खुलेगा, तो ये दो चीज़ आपके पास होना चाहिए। ये दो चीज़ की मदद से आपको हैंड टू हैंड पैसा आपको मिल जाएगा, ध्यान रखिए हैंड टू हैंड अप्रूवल हो जाता है। क्योंकि दोस्तों आपके सिविल से मालूम चल जाता है कि भैया आप इनकम क्या कर रहे हो, ठीक है, आपको सिविल पर डिपेंड करता है कि आपका सिविल कितना है, उसके हिसाब से आपको यहाँ पे loan मिल जाता है। और आपके जो भी इनकम कर रहे हो, किसी बैंक में खाता हो तो बैंक स्टेटमेंट मांगते हैं, बैंक स्टेटमेंट आपको देना पड़ेगा, ठीक है। तो यहाँ से ये था दोस्तों डीजी बैंक। डीजी बैंक से अप्लाई पे क्लिक करेंगे, देखते हैं अप्लाई पे क्लिक करेंगे तो यहाँ से तो देखते हैं फॉर्म आपका आ जाएगा। देखते हैं आपका mobile number, mobile number, mail ID, income कितना करते हो महीने का, ये सब डालना है। उसके बाद दोस्तों कितना loan चाहिए, ये सब आपको डालने के बाद दोस्तों यहाँ से आगे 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 बढ़ना है आपको, ठीक है। यहाँ से आपको आगे बढ़ना है, ठीक है। तो यहाँ से आगे बढ़ जाओगे तो इसको आप अप्लाई कर सकते हो बड़े आसानी से। उसके बाद दोस्तों दूसरा जो एप्लीकेशन है हमारा, दूसरा दूसरा जो बैंक है हमारा, यहाँ पे दिखा दूँ तो यहाँ पे इसी सब आपको इंटरनेट में मिल जाएगा, उसका बैंक भी है और उसका एप्लीकेशन भी है। देख सकते हैं I D F C first bank, I D F C first bank ये बहुत बड़ा जो एप्लीकेशन है, बैंक है, बहुत बड़ा बैंक है, ये डिजिटल loan प्रोवाइड करते हैं। डिजिटल मतलब आप पहले डिजिटल के बारे में समझो कि कैसे उस पर loan मिलता है। सिंपल है बिल्कुल, जैसे व्हाट्सएप फेसबुक चलाते हो, स्टेप बाय स्टेप अपना फॉर्म फिल करना है। आपको लगता होगा बहुत हार्ड, लेकिन कुछ नहीं है। आपको बताऊंगा और जानकारी दूंगा। तो यहाँ पे दोस्तों डीजी बैंक से देखते हैं, यहाँ पे, यहाँ पे Personal Loan पे क्लिक करेंगे। अब देखिए personal loan apply IDFC first bank, IDFC first bank personal loan पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे मैं यहाँ पे हम आ चुके हैं। अब दोस्तों देखते हैं आईडीएफसी फर्स्ट बैंक में पूरे एक करोड़ तक का 20 लाख से लेके एक करोड़ तक का Personal Loan ले सकते हो इस पे जो loan, ठीक है। तो Personal Loan पे अप्लाई पे कर लोगे, लेकिन इसके लिए दोस्तों डॉक्यूमेंट्स क्या क्या चाहिए, यहाँ पे नीचे आएंगे। अब दोस्तों देखते हैं बीस हज़ार से लेके एक करोड़ तक का loan ले सकते हो, छः महीने से लेके यहाँ पे साठ महीने के लिए दोनों में आप किस्त बना सकते हो, ठीक है। ज़्यादा हाईएस्ट जो Personal Loan होता है ना, Personal Loan इतना ही होता है, साठ महीने के लिए होता है लगभग। Personal Loan जो होता है साठ महीने के लिए। होम loan ज़्यादा लंबा हो जाता है, लेकिन Personal Loan यहाँ पे छः से साठ महीने के लिए ही होता है। तो ये सबसे बड़ा है। उसके बाद दोस्तों ब्याज की बात करें दोनों में दोस्तों वही है, दोनों में जो ब्याज है दस ten point four nine percent के हिसाब से यहाँ पे छत्तीस परसेंट तक का ब्याज चला जाएगा, ठीक है, छत्तीस परसेंट तक का ब्याज चला जाएगा, जो कि जितने टाइम के लिए आप किस्त बनाओगे, जितने टाइम के लिए आप मतलब जितने टाइम के लिए किस्त बनाओगे, जितने मतलब जितना आप loan लोगे उसके हिसाब से यहाँ पे ब्याज ये सब आपको लगने वाले हैं। तो जैसे ही अप्लाई करोगे तो वहाँ पे दिख जाएगा अप्रूवल होगा loan, तो वहाँ पे बनाना कि भैया आप किस्त चौबीस महीने के लिए, यहाँ पे आप चाहे छः महीने के लिए चाहे साठ महीने के लिए बनाओगे तो उसके हिसाब से किस्त आपको आ जाएगा। उसको आपको देख लेना कि भैया मुझे पे-, मैं इतना पेमेंट कर दूंगा, मुझे इतने पैसे जरूरत है तो मैं अप्लाई करूंगा। और दोस्तों बता दूं कि यहाँ पे देखते हैं, यहाँ पे अप्लाई करने के लिए इस पर ज़्यादा आपको डॉक्यूमेंट्स देने की जरूरत नहीं है। इस पे भी दोनों में बिल्कुल सेम है। मान लीजिए किसी भी बैंक में आपका खाता हो तो ऑटोमेटिक इस पे आपका बैंक अकाउंट खुल जाएगा। बस यहाँ पे क्या करना है, अप्लाई का प्रोसेस दोनों का सेम ही है, लेकिन सिबिल आपका सही होना चाहिए। सिबिल आपका 650 से प्लस होना चाहिए, ठीक है, तब जाके आपको loan आपको मिलेगा। और आपके सिबिल पे डिपेंड करता है और आपके इनकम पे, जितना आप इनकम डालोगे उसके हिसाब से देखते हैं कि भैया मान लीजिए इनकम आपका, मान लीजिए कि आपका है पच्चीस हज़ार रुपये, तो पच्चीस हज़ार में कितना खर्च करते हो सब वो कैलकुलेट करके वो सब देखने के बाद आपको वो loan देते हैं, ठीक है। ये सब भी पूछेंगे कि आपका साल का कितना पैसा आपका, जो भी हो ना आपका मेंटेन जब अप्लाई करोगे तो वहाँ पे आपको स्टेप बाय स्टेप दिख जाएगा, तो वो चीज़ देखने के बाद आपको loan देते हैं, समझ गए। तो और दोस्तों अगर आपका इनकम पच्चीस हज़ार से कम है तो इसमें दोस्तों लगभग वही इनकम पच्चीस हज़ार मिनिमम इनकम हर जगह होना चाहिए इस दोनों में, तो आप ले सकते हो। अगर पच्चीस हज़ार से कम इनकम है तो मुझे कमेंट कर सकते हैं, आपको बताऊंगा ज़बरदस्त तरीका जिससे मैंने loan लिया था डीजी बैंक से, तो डीबीएस बैंक से काफ़ी ज़बरदस्त मुझे loan मिल गया था और भी एक लाख तक का loan मिल गया था। मुझे कमेंट करते हैं, फिर जाकर बताऊंगा। तो इससे दोस्तों पूरे यहाँ पे ले सकते हो, आईडीएफसी फर्स्ट बैंक से फटाफट loan आप ले सकते हो। इसका ब्याज परसेंट बता दिया हूँ। यहाँ मान लीजिए कि देख सकते हैं, मान लीजिए एक लाख तक का loan मिल गया, अब साठ महीने के लिए आपका ब्याज बनेगा इतना। तो इसका दोस्तों यहाँ पे दिया गया है, वो आपके loan पे डिपेंड करता है कि मान लीजिए अमाउंट के हिसाब से आपका ब्याज परसेंट वो सब आपके डिपेंड करता है। तो यहाँ से आके आपको अप्लाई करना है, यहाँ पे अप्लाई नंबर पे क्लिक करना है। अप्लाई नंबर जैसे क्लिक करेंगे सेम प्रोसेसिंग है। यहाँ पे देख सकते हैं PAN card नंबर जैसे बताया था PAN card. उसके बाद दोस्तों आईडी में देखते हैं, आईडी में चाहिए यहाँ पे वोटर आईडी, ड्राइवर लाइसेंस या फिर यहाँ पे पासपोर्ट, इनमें से कोई चीज़ ऑप्शन दिया जाता है। तो इनमें से आपका aadhar card हर किसके पास होता है, aadhar card दे दो। उसको लॉगिन करना है, लॉगिन अपने नेट बैंकिंग से इस पर अपडेट करना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे एरिया का पिन कोड वगैरह, तो ऑटोमेटिक इस पर आपका सेविंग अकाउंट धीरे धीरे खुलता चला जाएगा। उसके बाद केवाईसी कंप्लीट करते ही सेविंग अकाउंट खुल जाएगा, आपको loan आपको मिल जाएगा, अप्रूवल हो गया। तो ये चीज़ ध्यान रखो कि आपको ये चीज़ रखना है। डीबीएस बैंक में ना थोड़ा सा इनकम आपका कम भी है, जैसे कि मान लीजिए पंद्रह हज़ार, बीस हज़ार, तीस हज़ार जैसे भी आपका, तो आपको इस पर मिल जाएगा। सिविल के हिसाब से आईडीएफसी फर्स्ट बैंक पे loan आपको मिलता है। लेकिन डीबीएस बैंक में वहाँ पे दो तरह के loan मिलते हैं, पहला आपको बता दिया हूँ, दूसरा आपको कमेंट करते हैं फिर आपको बताऊंगा। और आपकी पाँच हज़ार, दस हज़ार, बीस हज़ार जितनी भी इनकम है फिर भी आप दो लाख तक का loan उससे ले सकते हो। लेकिन मैंने आपको बताऊंगा ज़बरदस्त इन्फॉर्मेशन, कमेंट करते हैं तो स्पेशल वीडियो आपके लिए आएगा, तो कमेंट कीजिएगा। तो यहाँ पर दोस्तों क्या करना है, बीस हज़ार से लेके एक करोड़ तक का loan ले सकते हो। सैलरी वाले सेल्फ एम्प्लॉयड दोनों loan ले सकते हैं, इसमें कोई नहीं है। मंथली का इनकम आपका हो रहा है, अप्लाई करो। किसी बैंक में भी आपका, मान लीजिए कि आईडीएफसी बैंक में आपका खाता नहीं है, आप सोच रहे हो कि इस पर खाता नहीं है हमारा, कैसे अप्लाई करें, कोई दिक्कत नहीं, ऑनलाइन डिजिटल ये है तो कोई किसी बैंक में भी, एसबीआई के किसी बैंक में खाता है, उसका बैंक स्टेटमेंट देके आप इस पर loan apply कर लोगे। कई लोगों को इस पर loan मिल चुका है, आप अप्लाई करोगे आपका सिविल सही होगा तो आपके पास खुद कॉल आएगा इनकी तरफ से। ध्यान रखिए दोस्तों, कहीं से भी कॉल आता है तो पहले उस चीज़ को वेरिफिकेशन करो कि भैया कि जांचो, पता लो कि भैया कहाँ से loan आया है। इस तरह कोई भी लिंक भेजता है तो लिंक पे क्लिक करके loan नहीं लेना चाहिए, उनके ऑफिशियल साइट पर जाओ, जानो, समझो, उसके बाद ही डिजिटल loan हमें लेना चाहिए सही तरीके से। यही चीज़ हम आपको बताते हैं कि डिजिटल loan लेने से पहले हर चीज़ का ध्यान रखना पड़ता है। तो इस पे दोस्तों ध्यान रखने के लिए सबसे पहले आपका सिविल सही होना चाहिए। और ध्यान रखिए ये जो बैंक है इनको तो आरबीआई से लाइसेंस मिला हुआ है, कई सारे एप्लीकेशन ऐसे हैं तो उनको लाइसेंस नहीं मिला तो उनसे अप्लाई नहीं करना चाहिए, क्योंकि वो सब उनको मालूम नहीं चलता कब वो बंद हो जाए। तो ये सब दोस्तों रिक्सी होते हैं, वो सब ये सब बिल्कुल सही होते हैं, तो इनसे अप्लाई करो, हमारा काम आपको सही जानकारी देना। उम्मीद करता हूँ कि आपको जानकारी सही मिली होगी और आपको ये ऐसी वीडियो पसंद है तो मुझे कमेंट कीजिएगा। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट में। Jai Hind, वंदे मातरम।